ट्विटर के मालिक एलन मॉस्क के बाद स्लोशल मीडिया प्लैटफॉर्म फेस्बुक भी अब उसी राह पर चल दिया है पहले एलन मॉस्क ने ट्विटर पर ब्लू टिक के लिए चार्ज लगाया था अब फेस्बुक पर भी ये कहानी बोनी जा रही है असल में बीतेर अब इवार को कमपनी ने घुशना करते हुए कहा कि सब्ता हम मेटा सत्यापित शुरू कर रहे हैं ये एक सदस्यता सेवा है जो आपको अपने अकाउंट को एक सरकारी आईडी प्रूफ से वेरिफाइड करने वा ब्लू टिक प्राप्त करने के लिए शुरू की गई है कमपनी के और से बयान दिया गया है कि सर्वस का एलान फेस्बुक के सी यो मार्क जुकरबर्ग ने किया है उन्होंने एक फेस्बुक पोश्ट करते हुए इस बारे में जानकारे दे जिसके बाद फेस्बुक पर अचानक खल चल पैदा हो गई है पहले आपको मार्क का ये पूरा पोश्ट पढ़कर सुनाते हैं आखर क्या लिखा है उसमें अब आपको बताते हैं कि ट्विटर की तरह आपको फेस्बुक पर ब्लू टिक के लिए कितने पैसे चुकाने होंगे 19 फरवरी 2030 को फेस्बुक के मालिक मार्क जुकरबर्ग ने फेस्बुक पोश्ट के जर ये सब्स्रिप्शन सर्विस के बारे में जानकारे देते हुए बताया कि वेप पर मेटा वेरिफाइड के लिए आपको एक महीने का 11.99 डॉलर चुकाने होंगे जबकि आयोएस पर आपको इसकी कीमत 14.99 डॉलर देनी होगी जुकरबर्ग ने पोश्ट में लिखा है कि इस हफते हम मेटा वेरिफाइड शुरू कर देंगे अंत में आपको बताते चले कि आखर कहां कहां शुरू हुई है ये सर्विस मिश्टर मार्क जुकरबग ने बताए कि मेटा की ये सुविधा इस सबता आउस्ट्रेलिया और निजिलेंड में शुरू होगी इसके अलाबा अन्य देशों में भी ये सर्विस जल्द ही शुरू कर दी जाएगी हाला कि ये सर्विस भारत में कब शुरू होगी और इस सर्विस के अंतरगत पुराने वेरिफाइड अकाउंट वाले आएंगी या नहीं इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है लेकिन इस तरह से सोशल मीडिया अकाउंट वेरिफिकीशन के लिए पैसा लेना आपको कितना ठीक लगता है मैं कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं